स्वागत है दोस्तों आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप cbse बोर्ड से 10th क्लास कर रहे हैं या 12th क्लास कर रहे हैं और आपने उसके बोर्ड एग्ज़ाम दे दिए हैं और अब आप वेट कर रहे हैं कि आपका जो 10th क्लास का बोर्ड का result होगा या 12th क्लास का बोर्ड का जो result होगा वो कब आएगा, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आपका जो result है 10th क्लास बोर्ड का या 12th क्लास बोर्ड का cbse से वो कब तक आएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका जो result है वो कभी भी आ सकता है, लेकिन हर कोई जो स्टूडेंट है 10th क्लास का या फिर 12th क्लास का, जो जिसने भी बोर्ड का एग्ज़ाम दिया है वो सभी कन्फ्यूज़न में है कि उनका result कब आएगा। कोई कह रहा है कि आपका जो result है वो जुलाई में आएगा या जुलाई के एंड में आएगा, कोई कह रहा है कि आने ही वाला है, या कोई कह रहा है कि जुलाई के मिड में आएगा। तो हर कोई स्टूडेंट कन्फ्यूज़न में है, उस पर एक प्रेशर है कि उसका result कब आएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी का डाउट क्लियर कर दूंगा और आपको प्रॉपर बता दूंगा प्रूफ के साथ कि आपका result कब तक आएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा वो नोटिस 10th क्लास या फिर 12th क्लास के जो बोर्ड के result आने वाले हैं उन सभी के लिए। आ, इस नोटिस में क्या लिखा है मैं आप सभी को पढ़ के बता देता हूँ। So Central Board of Secondary Education cbse will soon release the class 10th result and marksheet on the official website. इसका मतलब यह है कि जो cbse वाले हैं वो अपने 10th का जो result होगा और साथ में 12th का भी जो result होगा वो आ, अपनी वेबसाइट पे डालने वाले होंगे। आ, जो भी उनकी वेबसाइट होती है, ऑफिशियल वेबसाइट, आपको पता ही होगा cbse की जो होती है website cbseresult.nic.in। और आगे बोल रखा है the board will release the result at cbseresult.nic.in by end of the June और first week of the July, यानी कि जून के एंड में, यानी कि लास्ट वीक जो होगा जून का उसमें आ सकता है आपका result, या फिर फर्स्ट वीक जो है जुलाई का उसमें भी आपका result आ सकता है। तो अब इस नोटिस में आगे लिखा है the students can view their marks using the roll number and centre code. इसका मतलब है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना result देख सकते हैं या फिर अपने मार्क्स देख सकते हैं अपने रोल नंबर को और अपने सेंटर के कोड को डाल करके, जो भी ऑनलाइन इनकी साइट पे आएगा उसमें। तो दोस्तों जैसा कि इस नोटिस में दे रखा है कि जो 10th के जो result होगा cbse का और जो 12th का भी होगा, आप सभी का जो ये result है वो cbse की तरफ से आने ही वाला है। जून मंथ के एंड में, यानी कि जून मंथ के लास्ट वीक में आपका result आ सकता है, या फिर जुलाई मंथ के फर्स्ट वीक में भी आपका result आ सकता है। ये इन्होंने cbse वालों ने बताया है। अभी तक कोई प्रॉपर डेट इन्होंने नहीं दी है, लेकिन आपका जो result है वो बस आने ही वाला है। आ, अभी जून के लास्ट में आ सकता है या फिर आपके जुलाई के फर्स्ट वीक में तो आ ही जाएगा result आपका। तो दोस्तों बस result आने ही वाला है और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। All the best for your result, आपके मार्क्स अच्छे आएँ। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे और सभी स्टूडेंट्स को भी पता चल सके, उनकी भी हेल्प हो सके कि उनका जो cbse बोर्ड का result है वो कब तक आ सकता है।
तो दोस्तों, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस आती रहती हैं स्टूडेंट्स के लिए जो उनके कुछ ना कुछ काम आए। और all the best for your result.